नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gola education point पर। तो साथियों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप लोगों ने यूपी police constable का जो फॉर्म है वो भरा है और आप लोग उसका registration number भूल गए हैं तो किस तरीके से कैसे आप लोग उसका जो registration number होगा वो निकालेंगे, वो सारा तरीका मैं आप लोगों को इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। बाकी अगर किसी का registration number नहीं निकलता है, कोई दिक्कत आती है, कोई समस्या आती है, तो आप लोग कमेंट्स में जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। तो आप लोगों को registration number निकालने के लिए ये जो लॉगिन वाला पेज आप लोगों के सामने यहाँ पर ये खुला हुआ दिखाई दे रहा है, इसको स्क्रॉल करते हुए आप लोगों को नीचे की तरफ आना होगा। नीचे आएंगे तो आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है forgot registration number, ये मैं घेरे में करके ये आपको दिखा दे रहा हूँ। इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लोग इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस जो होगा वो आएगा। अब यहाँ पर आप लोगों को जो डिटेल मांगी गई है वो डिटेल आप लोगों को भरनी होगी। मोबाइल नंबर डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी और हाई स्कूल का रोल नंबर डालना होगा और कैप्चा डालना होगा। ये जो फॉर्म भरते समय जो डिटेल आपने भरी थी वो डिटेल यहाँ डालनी होगी, कैप्चा भरना होगा और सबमिट वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप लोग सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो इंटरफेस होगा वो कुछ इस तरीके का आएगा। आपके सामने आपका जो registration number होगा वो लिखा हुआ दिखाई देगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर दिखाई दे रहा है रेड रेड में योर registration number इस, मैं आपको ये घेरे में करके दिखा दे रहा हूँ। ये इस तरीके से आप लोगों को ये दिखाई देगा। तो आप लोग अगर यूपी police constable भर्ती का registration number भूल गए हैं तो आप लोग किस तरीके से कैसे निकालेंगे वो सारा तरीका मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बता दिया। तो आप लोगों को अगर मेरे द्वारा बताया गया ये तरीका पसंद आता है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर भी जरूर करना। बाकी अगर किसी स्टूडेंट को registration number निकालने में कहीं पर कोई दिक्कत आती है, कोई समस्या आती है, तो आप लोग मुझसे कमेंट्स में जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। मैंने आप लोगों को बता दिया कि यूपी police constable की जो भर्ती है उसका आप लोग अगर फॉर्म भरे हैं और आप लोग उसका registration number भूल गए हैं तो किस तरीके से कैसे निकालेंगे, सारा तरीका मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बता दिया। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको मिलूंगा एक नई सी जानकारी के साथ। तब तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।